जमुकश्मीर के कई इलाकों में जोरदार बर्फबारी हो रही है पुंच में भारी बर्फबारी के बाद हर तरफ बर्फी बर्फ दिखाई दे रही है वहीं सोनवर्ग में बर्फबारी से पूरा इलाका बर्फ से धका नजर आ रहा है करगिल में भी चार और बर्फ की चादर बिची हुई दिखाई दे रही है घर, मकान, सडक सब कुछ बर्फ से ढके हुए नजर आ रहे हैं बियरों की टीमें रास्ता खाली कराने की कोशिश में लगातार लगी हुई है मौसम काफी खुश्रुमा हो चुका है सैलानियों के चेरे खिले हुए है वह हिमाचर प्रदेश के शिमला की भी तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं जहां जबर्दस्त बर्फबारी के बाद पूरा इलाका मानो बर्फिस्तान में तबदील हो गया है मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है जहां पिछले कुछ दिनों में हलकी सी गर्मी दिखाई दे रही थी लेकिन अब जोर्दार बर्फबारी के बाद पूरा उत्तर भारत फिर से थंडा हो चुका है और खास दोर पर जो पहाड़ी इलाके हैं वहां पर जबर्दस्त बर्फबारी हो रही है और मौसम सुहना हो चुका है अब आपको लेकर चलते हैं हिमाचर प्रदेश के कुल्लू की वादियों में जहां पहाड़ीयों का सौंदर्यत देखते ही बनता है चार ओर और सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आती है जोर्दार बर्फबारी हो रही है पेड़ पौधे पूरी तरह से सफेध हो चुके है सडको पर जहां तक नजर जाती है बर्फ जमी होई है अलकि कई जगा ओले से एक बर्बाद भी होई है फसल वहीं पहाडों पर जहां भारी बर्फ बारी हो रही है मैदानी इलाकों में भी मौसम का मिज़ाज बदल गया है डिल्ली अन्सियार में बारिश से ठंड बढ़ चुकी है कानपूर में पेज हवाओं के साथ बारिश होई है वहीं मुजफर नगर में बारिश के साथ ओले भी पड़े है